दोस्तो आज हम आप लोगों को MPEG-2 Receiver में एक नई सैटलाइट की फ्रिक्वेंसी को एड़ करके दिखलाने वाले हैं दोस्तो ये जो फ्रिक्वेंसी है आपको इस फ्रिक्वेंसी पर लगभग दोस्तो 166 टीवी चैनल मिलते हैं हमारे पास लेकिन दोस्तो इस सैटलाइट पर 300-400 चैनल आराम से आप देख सकते हैं तो दोस्तो हम आगे आपको इस सैटलाइट पर नए नए चैनल के बारे में अपडेट दें उससे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में जरूर सेयर कीजिएगा तो आईए दोस्तो हम उस सैटलाइट से रूबरू करवा देते हैं सबसे पहले दोस्तो हम आप लोगों को बताते चले हम यहां से सारे के सारे चैनल्स को डिलीट कर देते हैं दोस्तो सबसे पहले हम उस फ्रिक्वेंसी को यहां पर एट करेंगे उस frequency को दोस्तो add करने के लिए हमें 9750 डालना है फिर 9750 डाल देना है दोस्तों यहाँ पर 11836 उसके बाद से दोस्तों यहाँ पर 3000 symbol rate लिखना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं V है इसे on करेंगे और V को हम add करेंगे दोस्तों याद रखिएगा 22 के को आपको on रखना है polyarty को दोस्तों आपको भी रखना है दोस्तों आपको discusy लगा रखा है तो lnv type 4, 3, 2, 1 आप कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको mode पे free आप select कर सकते हैं या दोस्तों आप all भी select कर सकते हैं बेहतरीन सेटिंग होने वाली है और यह गजब की सेटिंग होने वाली है दोस्तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं फ्रिक्वेंसी हमने डाल दिया है एक बड़ाव फ्रिक्वेंसी नोट कर लें क्योंकि यह सैटलाइट दोस्तो बहुत ही बारी की सैटलाइट है और अभी आप कहेंगे इस पे signal नहीं मिला है तो signal भी हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप लोग इस frequency को बकायता note down कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ पर यह देखिये signal हमारे पास horizontal करने पर signal हमारे पास आ चुका है 51% का signal है दोस्तों और इस signal पर हमें काफी एक चैनल देखने को मिलते हैं एक और frequency पर दिखाएंगे दोस्तों इस frequency को हम scan करते हैं मैं तो radio list को open कर रखा हूँ लेकिन आप इसमें यह देखे रेडियो लिस्ट में भी हमारे पास आ चुके हैं चैनल मुझे नहीं मालूम था यह देखिए आप लोग यह सारे चैनल रेडियो लिस्ट में आये हैं यह hd चैनल है और हलके वाले hd चैनल हैं तो आ गए हैं और यहां पर आप लोग देख लिए ठीक है सिगनल भी आप लोगों ने देख लिया यहां पर यह देखिए अब एक और frequency हम यहां पर डालेंगे 10-600, 10-600, 12-700, 27-27 आप इस frequency को देखिए आप इस frequency को अपने दूरदर्शन DTH के mp4 receiver में एड़ करके नए नए चैनल को देख सकते हैं दोस्तों दोस्तों इस पर भी हमें signal अच्छा खासा मिलता है दोस्तों और इसको एक बार हम यहां से थोड़ सा अप एंड डाउन करते हैं यह देखिये आप लोग यह देख सकते हैं सिगनल यहाँ पर भी हमें अच्छा खासा मिल रहा है तो दोस्तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तो इसकी फुल वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रेप्शन में है तो उसे वी जाकर आप लोग देख लीजिए वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत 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 बहुत